गर्मी में मनी प्लांट के पत्ते इस तरीके से जल रहे हैं या सूख रहे हैं तो किस तरीके से आप अपने पौधे को रिवाइव कर सकते हैं, दोबारा से ज़िंदा कर सकते हैं। आज के वीडियो में आपको मैं बताऊंगी कि इस खाद को देने से आप 100% रिजल्ट ले सकते हैं। देखिए, ये मेरे मनी प्लांट का पौधा था जो ऑलमोस्ट सूखने लगा था, लेकिन सूखे हुए पत्तों को हटाने के बजाय मैंने सॉइल में कोई ऐसी चीज़ डाली जिससे कि ये पौधा वापस से ग्रो हो गया और स्टेम के पास से नई ग्रोथ निकालने लगा, जैसा कि आप ये देख रहे हैं। तो मनी, आपके भी मनी प्लांट के सूखते हुए पौधे को बचाने के लिए ये खाद बहुत हद तक काम करेगा और फ्री की खाद है, आपके घरों में ही उपलब्ध है, लेकिन इसके फ़ायदे बहुत हैं, खासकर मनी प्लांट पे। मनी प्लांट का जो पौधा होता है वो तेज़ गर्म हवाओं से अक्सर सूखने लगता है, पत्तियां सूखती हैं दो ही सिचुएशन में, या तो गर्म हवा है या फिर ओवर वाटर हो गया है तो पीली होकर पत्तियां गिरेंगी। डायरेक्ट सनलाइट में आप रख देंगे तब भी पीली होकर पत्तियां गिर जाती हैं। तो मनी प्लांट को आप ऐसे लोकेशन पे रखिए जहां पर कि कम्प्लीटली शेड हो, जहां पर कि लू भी नहीं लग रही हो। देखिए, ये मनी प्लांट की कटिंग मैंने लगाया था और बहुत अच्छे से ये ग्रो हो गया है। तो यदि आप कटिंग लगाना चाहते हैं तो बहुत ही आसान है इसकी कटिंग को लगाना। अभी वीडियो में आगे मैं आपको बता रही हूँ। कटिंग को बड़े छोटे किसी भी कंटेनर में आप लगा सकते हैं। बस इस, इस बात का ध्यान रखें कि कटिंग लगाने के बाद इसे आप कम्प्लीटली शेड में रखिए, गर्म हवाएं नहीं लगनी चाहिए और हर दिन पौधे को वॉश करना है, यानी लीव्स को वॉश करना ज़रूरी है। यदि इस तरीके से एक आध पत्तियाँ सूख गई हैं तो आप इन्हें फोर्सली नहीं, ये बिल्कुल सूख जाए, तीन चार दिन हो जाती हैं तो ये पत्तियाँ सूख जाती हैं, तो इसे निकाल दीजिए। ज़बरदस्ती नोच कर या खींच कर ना निकालें, इससे पौधा भी डिस्टर्ब होता है, रूट्स के पास से खिंच जाने की वजह से भी कई बार डिस्टर्बेंस होती है। जैसे ही बरसात शुरू होगा आपके मनी प्लांट में बिल्कुल लश ग्रीन पत्तियां आएंगी, तब तक आप इस खाद को दीजिए और इससे आपके पौधे की जो ग्रोथ है वो तो बढ़ेगी ही, साथ ही साथ पत्तियों का साइज़ देखिए कितना ही बड़ा निकल करके आता है। अब अगली चीज़ ये है कि मनी प्लांट को टाइम टू टाइम रोटेट करते रहिए, इस तरीके से घुमाते रहिए। देखिए, जिस तरफ से धूप लग रही थी या एक तरफ से आप कह सकते हैं घना हो गया है और दूसरी तरफ से कम घना है, तो यदि बराबर आप इसे रोटेट नहीं करते रहेंगे तो चारों तरफ से पत्तियां बराबर नहीं निकलेंगी। अगली चीज़ ये है कि पानी कब देना है। तो गर्मियों में भी मनी प्लांट को आप यदि पुराना पौधा है तो मॉर्निंग में आप अच्छे से वॉश करते हुए पानी दीजिए। लीव्स का वॉश होना बहुत ही ज़रूरी है, धुलना ज़रूरी है, तभी ग्रोथ होगी। देखिए, मेरे मनी प्लांट में ग्रोथ तभी हो रही है। ये कटिंग मैंने मनी प्लांट की लगा दी थी और उसके बाद देखिए ये कटिंग सूखने की वजह यह है कि सॉइल बहुत ड्राई हो गया है। तो गर्मियों में थोड़ा सा मॉइस्चर को मेंटेन करना बहुत ही ज़रूरी है।
इस बात का आप ध्यान रखें कि मॉइस्चर को मेंटेन करने के लिए आप आ, मिट्टी जो है वो वेल ड्रेन बनाइए, यानी सैंड यदि 20-30 परसेंट आप मिला लेते हैं गार्डन सॉइल में तो मिट्टी जो है पानी को रोकती नहीं है, होल्ड नहीं करती है, जिससे कि जड़ें सड़ेंगी नहीं और मिट्टी मॉइस्ट भी बनी रहेगी। दूसरी चीज़ ये है कि मनी प्लांट को यदि आप ट्रेलिस से बांध रहे हैं या ऐसे किसी मॉस स्टिक पर चढ़ा रहे हैं तो जब भी पानी देते हैं तो मॉस स्टिक का गीला होना बहुत ज़रूरी है। देखिए ये कटिंग है जो उसी प्लांट से कट करके मैंने लगाया है और कितनी लश ग्रीन पत्तियाँ निकल करके आ रही हैं। तो मनी प्लांट को अभी जून में बहुत अच्छे से ग्रो किया जा सकता है, कटिंग भी लगाई जा सकती है। अब मैं तरीका बता देती हूँ कि किस तरीके से कटिंग लगेगी। देखिए ये जो एक एक इंच पे आपको दिख रहा है ये नॉड एरिया है, तो कम से कम ये तीन तीन नॉड एरिया को आप यदि मिट्टी में दबा देते हैं तो बहुत जल्दी वहाँ से नई जड़ें बन बनने लगेंगी। ये बात ध्यान रखिए कि जब कभी आप कटिंग लगाते हैं तो कटिंग की जो सॉइल है वो सूखनी नहीं चाहिए। यदि सॉइल सूख करके फटने लगेगी तो कटिंग बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है। इसके लिए बहुत ज़रूरी होगा कि सुबह शाम हल्का पानी का मॉइस्ट ऊपर से आप छिड़काव करें। अगली बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ यह है कि जब कभी भी आप मनी प्लांट को पानी दे रहे हैं, इस तरीके से अच्छे से इसके लीव्स को आप वॉश करेंगे तो गमले में पानी कम जा रहा है लेकिन लीव्स बहुत अच्छे से धुल रही है। इसके बाद आप यदि गमले की मिट्टी बहुत ड्राई लग रही है तो ऊपर से पानी दे दीजिए, लेकिन लीव्स को डेली वॉश करना है। गमले में आप एक या दो दिन बीच करके अकॉर्डिंगली पानी डालिए, सॉइल को टेस्ट कर लीजिए। यदि सॉइल आपकी बहुत ज़्यादा मॉइस्चर है सॉइल में तो आप पानी ना दें, मॉइस्चर नहीं है, ड्राई है तो पानी दीजिए। अब ये जो आप खाद देख रहे हैं ये फ्रेश टी लीफ है। फ्रेश टी लीफ जो होता है ये मनी प्लांट पर बहुत बढ़िया असर करता है। इस पर एक वीडियो मैंने लास्ट ईयर भी जून में शेयर किया था, आप लोगों ने बहुत अप्रिशिएट किया था। उस वीडियो का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप देख सकते हैं। ये चाय पत्ती एक चम्मच आप एक लीटर पानी में भिगो करके रात भर रख दीजिए। एक चम्मच चाय पत्ती दो या तीन गमलों पर बहुत अच्छे से काम करेगा। अब है ये एलोवेरा। एलोवेरा मेरे पास अभी न्यू ही ग्रोथ हो रही है तो मैंने बस इतना ही एलोवेरा लिया है, लेकिन एलोवेरा आप थोड़ा ज़्यादा ले सकते हैं, यानी चार पांच कटिंग ले लीजिए बड़ी बड़ी, और उसे आप पानी में भिगो दीजिए, या फिर आप चाहें तो इसे मिक्सर में पीस सकते हैं, पीसने के बाद छानना पड़ेगा। आप चाय पत्ती वाले पानी को और एलोवेरा वाले पानी को मिलाइए और बहुत अच्छे से स्प्रे कीजिए और जड़ों में डाल दीजिए। ये इतना बढ़िया प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है जो आपके मरते हुए पौधे को बचाएगा। आप ये करके देखिए और इसका रिजल्ट आप ज़रूर मेरे साथ शेयर कीजिएगा। अब ये दोनों काम यदि आप नहीं करना चाहते हैं तो फिर एक चम्मच epsomsalt, एक चम्मच से भी कम ही है, इसे आप पानी में डालिए और हर एक पंद्रह दिनों पर स्प्रे कर दीजिए। आपका आप देखेंगे कि जो पौधे सूख रहे थे उनमें नई ग्रोथ बहुत जल्दी दो से तीन दिनों में ही आपको देखने के लिए मिलेगा।
इस खाद को आप मॉर्निंग में दीजिए या फिर इवनिंग में दे दीजिए, लेकिन दोपहर में बिल्कुल भी नहीं देना है। इससे न्यू ग्रोथ लेना इजी होगा और ये मनी प्लांट के पत्तों पर ग्रीन पिगमेंट के लिए भी बहुत ज़्यादा उत्तरदायी है, इसलिए इस खाद को आप इस्तेमाल कीजिए। दोनों में से कोई भी खाद इस्तेमाल कर सकते हैं या दोनों भी इस्तेमाल कर सकते हैं पंद्रह पंद्रह दिनों के गैप पर। आप ये जो epsomsalt है इसे ख़रीदने का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दे रही हूँ, आप आसानी से देख सकते हैं। यदि फेसबुक पर ये वीडियो आप देख रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में लिंक दिया हुआ है और यूट्यूब पर देख रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। मुझे उम्मीद है जानकारी आपको हेल्पफुल लगी होगी। जानकारी अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।